Good morning student, मैं हूं Sushil Swami. In previous class we studied that the prop general property of solid, liquid and gas. Today we are going to discussion change of state of matter. Okay, matter जो है उसकी जो स्टेट्स आपस में इंटरकन्वर्टेबल होती है या नहीं होती, प्रीवियस वीडियो में हमने इसके बारे में अपने बात की थी। You know that the common state of matter is three, ठीक है ना। As we already discussion about this topic. अगर मैं यहाँ पे अगर बात करूँ तो मैटर जो है, मैटर की हमने जो स्टेट्स की डिस्कशन की थी, मैंने आपको वैसे फाइव स्टेट्स की मैंने बताई थी आपको, लेकिन मैंने आपको ये कहा था कि जनरल जो हम स्टडी करने वाले हैं तीन स्टेट्स के बारे में हम बात करने वाले हैं। ओके, फर्स्ट स्टेट के बारे में हमने बात करें तो सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। तो student my question is, can state of matter interchange, क्या स्टेट ऑफ मैटर जो है आपस में इंटरचेंज कर सकती है? तो आपका आंसर क्या होगा? आंसर होगा इसका यस, ये आपस में इंटरचेंज कर सकती है। बट how, कैसे? क्या इसके लिए कोई कंडीशन प्रोवाइड करवानी पड़ेगी? यस, बिल्कुल, इनके लिए कुछ कंडीशंस हमें देनी पड़ेगी। जैसे फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं टेम्परेचर और प्रेशर। टेम्परेचर और प्रेशर अगर चेंज किया जाए तो इन स्टेट्स को आपस में इंटरकन्वर्ट किया जा सकता है। सॉलिड को लिक्विड में, लिक्विड को गैस में, सॉरी सॉलिड को लिक्विड, लिक्विड में और लिक्विड को गैस में, ठीक है। तो अब अपने बात करते हैं ये कैसे पॉसिबल है, क्या करना पड़ेगा। तो इसके लिए अपने बात करते हैं सॉलिड जो है, सॉलिड में आप ये जानते हैं यहाँ पे इसके अंदर क्या होते हैं, जो इंटर पार्टिकल, इंटर पार्टिकल जो फोर्स जो होता है वो क्या होता है, high. Inter particle force is high and liquid inter particle force is lesser than solid. You know that, हम सभी जानते हैं कि इंटरपार्टिकल फोर्स क्या होता है, इसमें लेस होता है किससे, सॉलिड से। और अगर मैं इससे इसके बारे में बात करूँ तो आप यहाँ पे ये कैसे, you can say weakest interparticle force, जो सबसे ज़्यादा इसमें क्या है, वीक है। तो अपने क्या करें, आपको ये पता है कि इंटरपार्टिकल जो फोर्स है, अगर मैं इसको ब्रेक कर दूं, अगर इंटरपार्टिकल फोर्स को ब्रेक कर दिया जाए तो क्या इसका, इसकी जो डिस्टेंस है पार्टिकल्स के बीच में वो बढ़ जाएगी? अगर डिस्टेंस बढ़ेगी तो क्या सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो सकता है? अगर जो लिक्विड के इंटरपार्टिकल फोर्स की, इंटरपार्टिकल के बीच जो फोर्स है अगर उसको ब्रेक कर दिया जाए तो क्या वो गैस में कन्वर्ट हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। ओके, तो इसके लिए अपने क्या कर सकते हैं, तो इसको अपने दो तरीकों से इसको अपने चेंज कर सकते हैं। एक तो इसका जो इंटर कन्वर्जन है by the help of दो तरीकों से आप इसको चेंज कर सकते हैं। बाय चेंजिंग टेम्परेचर, टेम्परेचर को चेंज करके, या सेकंड अगर अपने बात करें by changing pressure. You can convert one state into another state by changing temperature and by changing pressure. Okay, इन दोनों में से किसी का भी अगर अपने चेंज करें या इन दोनों को एक साथ अगर अपने चेंज करते हैं तो इसको स्टेट्स को इंटर कन्वर्ट किया जा सकता है। तो हमने यहाँ पे एक बहुत ही एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं वाटर का। Okay, water, you know that water can exist in three state. अगर यहाँ पे वाटर के बारे में अपने बात करूँ तो यहाँ पे अगर मैं सॉलिड की बात कर रहा हूँ मैं, तो सॉलिड में यहाँ पे इसका क्या हो जाएगा, इसका एग्जांपल आइस। और अगर मैं यहाँ पे इसमें लिक्विड की बात करूँ तो लिक्विड में यहाँ पे इसमें क्या हो जाएगा, you can say water. और यहाँ पे गैस फॉर्म में अगर अपने बात करते हैं तो you can say vapour. Okay, this is the three state of water. अगर मैं यहाँ पे आइस के बारे में अपने बात करूँ, you know that ice is a solid, water is a liquid and vapour is a gas. Okay, अब इसको कन्वर्ट कैसे करें? Ice, you can say ice solid है तो इसके इंटरपार्टिकल के बीच में फोर्स भी क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो अगर इसको यहाँ पे टेम्परेचर दिया जाए, अगर इसको टेम्परेचर दिया जाए तो टेम्परेचर को यहाँ पे मैं डेल्टा के साइन से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ। टेम्परेचर अगर आपने राइज किया, टेम्परेचर इंक्रीज किया है, तो आइस कॉन्स्टेंटली क्या हो जाएगी, धीरे धीरे लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। ओके, और अगर मैं वाटर को कॉन्स्टेंटली अगर अपने हीट को कंटिन्यू अगर अपने स्टार्ट रखते हैं तो ये वाटर जो है लिक्विड स्टेट है वो वेपर के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, इंटरचेंज हो जाएगी। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या स्टेट्स को वापस अपने रिवर्स कर सकते हैं? यस, बिल्कुल कर सकते हैं। गैस, गैस के पार्टिकल्स जो हैं इसको अगर मैं कंडेंस करूं तो कंडेंस करने पर ये जो प्रोसेस है आपकी रिवर्सिबल हो सकती है, क्योंकि आप इसको जो इसको कंडेंस करेंगे, कंडेंस करने का मतलब क्या है, आपने जब इसको हीट दिया था तो हीट देने से क्या हुआ, जो आपके जो सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं, आपने इसको डायग्राम से आपने समझ ये जो सॉलिड के जो पार्टिकल्स हैं, you know that the particles of solid are very closely pack, ठीक है, काफ़ी क्लोजली पैक होते हैं। आपने इसको यहाँ से क्या देना स्टार्ट किया, आपने इसको हीट देना स्टार्ट किया, क्या देना स्टार्ट किया, हीट। तो हीट देने से इसमें क्या होगा, इसका मोशन इंक्रीज होगा। क्या इंक्रीज होगा, मोशन इंक्रीज होगा। ड्यू टू इंक्रीज मोशन तो इसकी जो काइनेटिक एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, काइनेटिक एनर्जी भी क्या होगी इसकी, इंक्रीज होगी। जो काइनेटिक एनर्जी इसकी जो इंक्रीज हो रही है तो इसके जो पार्टिकल्स जो हैं वो रैंडमली क्या करेंगे, रैंडमली एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश करेंगे, तो इसका जो इंटर पार्टिकल जो फोर्स है वो कम होना स्टार्ट होगा। ठीक है, तो यहाँ से क्या हुआ, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हुई। अब लिक्विड की अगर अपने अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि in which state the kinetic energy high, तो सबसे ज़्यादा हाई एनर्जी किस में होती है, काइनेटिक एनर्जी वेपर स्टेट में, ठीक है, या गैसेस स्टेट में आप कह सकते हैं, you can say gaseous state. Gaseous state में काइनेटिक एनर्जी सबसे ज़्यादा होती है, so that the particles of gas Can randomly move, उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो रैंडमली मूव कर सकते हैं। ओके, अब मैं पे काइनेटिक एनर्जी की बात की, काइनेटिक एनर्जी इसकी क्या है, काफ़ी अगर अपने बात कर सकते हैं, अभी तो लेस है इन सॉलिड फॉर्म, क्या होती है काफ़ी इसकी आप लोवेस्ट आप कह सकते हैं, lowest kinetic energy in three state, three states में बात करें सबसे कम जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो सॉलिड स्टेट में होती है। लेकिन आपने टेम्परेचर देना स्टार्ट किया, टेम्परेचर देना स्टार्ट क्या होगा, इसके जो पार्टिकल्स हैं वो मोशन करना स्टार्ट करेंगे, उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी। अब उसकी काइनेटिक एनर्जी इस लेवल पे आ जाती है कि वो जो आपका जो सॉलिड जो होगा वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, लिक्विड में। It's mean liquid की जो काइनेटिक एनर्जी किससे ज़्यादा है, kinetic energy of liquid is higher than solid. अभी आपने कॉन्स्टेंटली टेम्परेचर देना स्टार्ट रखा है, अब इसमें क्या होगा कि उसकी काइनेटिक एनर्जी और उसकी इंक्रीज होगी, so that water convert into gas, gas में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, अब अपने बात करते हैं कि क्या गैस को वापस मैं लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट कर सकता हूँ। चलो इसके बारे में अपने देख लेते हैं। अब देखिए गैस को कन्वर्ट करने के लिए प्रोसेस को उल्टा करना, अपोजिट करना पड़ेगा। अभी आपने इसको फॉरवर्ड कंडीशंस के अंदर आपने इसको टेम्परेचर दिया था, अब मैं अगर टेम्परेचर को रिड्यूस कर दूं और उसको मैं ठंडा करना स्टार्ट करूं, कूल करना स्टार्ट करूं, तो क्या इसकी काइनेटिक एनर्जी कम होगी? काइनेटिक एनर्जी कम हो रही है यानी कि इसका मोशन कम हो रहा है, मोशन कम हो रहा है, it's mean जो पार्टिकल्स हैं धीरे धीरे you can say lazy होना स्टार्ट हो जाएंगे। क्या होना स्टार्ट हो जाएंगे? अगर इसके मैं पार्टिकल्स के बारे में बात करूँ तो पार्टिकल्स जैसे ये गैस के जो पार्टिकल्स हैं, गैस के पार्टिकल्स रैंडमली मूव करते हैं, ओके, काफ़ी स्पीडली से मूव करते हैं, क्योंकि why, because इसमें मोशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, काइनेटिक एनर्जी इसकी काफ़ी ज़्यादा है, तो मूव काफ़ी ज़्यादा कर रहे हैं। लेकिन आपने इसको क्या किया, इसकी एनर्जी को कम करने के लिए आपने इसको ठंडा करना स्टार्ट किया। तो ठंडा करना स्टार्ट किया तो क्या होगा, ये इसके जो पार्टिकल्स की मूवमेंट्स क्या होनी हो जाएगी, कम होनी स्टार्ट हो जाएगी। तो मूवमेंट्स कम होनी स्टार्ट हो जाएगी तो धीरे धीरे लेजी होना स्टार्ट हो जाते हैं। तो लेजी होंगे तो इनकी मूवमेंट्स इतनी हो जाएगी या इतनी कम हो जाएगी कि ये गैसेस स्टेट किस में कन्वर्ट हो जाएगी, लिक्विड में। यानी आपने इसको क्या किया, कंडेंस किया है। क्या किया है, कंडेंस किया है। कंडेंस करने मतलब कि आपने इसको क्या किया, कूल किया है। ओके, यहाँ पे आपने इसको हीट किया था, बट इन this case अपने इसको अपोजिट वर्क करेंगे, अपोजिट अपने यहाँ पे वर्क करना है, इसलिए इसको ठंडा करना पड़ेगा। अब अपने क्या किया, इसको और ज़्यादा कूल किया, टेम्परेचर को और ज़्यादा डाउन किया। टेम्परेचर को और ज़्यादा डाउन करने से पार्टिकल्स में और ज़्यादा लेजीनेस आना स्टार्ट हो जाएगी। जितना ज़्यादा लेजी होंगे पार्टिकल्स उतनी कम मूवमेंट्स करेंगे, उनकी काइनेटिक एनर्जी उतनी ही कम होती जाएगी। सो that तो पार्टिकल्स वो किस में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे, सॉलिड के अंदर। ओके, तो आपने जैसे देखा है कि वेपर है, वेपर पहले किसमें, वाटर में कंडेंस होती है। आप इसका एग्जांपल आप देख सकते हैं, जैसे कि जो रेन जो होती है, रेन के बारे में अगर अपने में बात करूँ तो आपको पता है जो रेन है, रेन एक ऐसी ही प्रोसेस है, रेन के अंदर जो क्लाउड्स जो बनते हैं, क्लाउड्स किसका एग्जांपल है, क्लाउड्स आप इसमें वाटर वेपर कह सकते हैं। इसमें ये क्या है, वाटर वेपर है।
ठीक है, वाटर वेपर यहाँ पे जो कंडेंस होके होंगी, जब कंडेंस यानी कि ठंडी होगी तो वो किसमें कन्वर्ट हो रही है, वो ड्रॉप्स में कन्वर्ट्स हो रही है। तो ड्रॉप्स यहाँ पे अब वेपर स्टेट से वो किसके अंदर आ रही है, यानी कि गैस स्टेट से किसके अंदर आ गई, लिक्विड स्टेट के अंदर। अगर टेम्परेचर और ज़्यादा डाउन हो जाएगा तो और ज़्यादा डाउन होने से आपने देखा है कि जैसे स्नो है या जैसे, अ, बारिश के अंदर आपने देखा है कि ओले जिसे बोलते हैं अपने, जो ओले में कन्वर्ट हो जाएगी तो और ज़्यादा ठंडी होने से, यानी तीन स्टेट्स आप इसको यहाँ पे एक नेचुरल प्रोसेस के थ्रू भी देख सकते हैं इसको। ओके, तो क्लियर हो चुका आपको स्टूडेंट्स कि टेम्परेचर को चेंज करने से, टेम्परेचर को राइज करने से या टेम्परेचर को रिड्यूस करने से how can you change the three states, three states को आप कैसे आप चेंज कर सकते हैं। ओके, आप इस डायग्राम को इस तरह से इसको बना सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे अपने इसको लिखें, यहाँ पे गैस और यहाँ पे इसको अपने लिख लिया सॉलिड। इसको इंटर कन्वर्ट करने के लिए आप इस डायग्राम को इसको ट्रायंगल फॉर्म के अंदर इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे सॉलिड है, सॉलिड को भी आपने देखा, सॉलिड को कन्वर्ट करने के लिए, सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए आपने इसको क्या किया, आपने इसको मेल्ट किया। ये मेल्ट करने के लिए आप इसको ये कह सकते हैं, आपने इसको हीट किया। क्या किया, हीट किया। ओके, मैं यहाँ पे इसको लिख सकता हूँ मैं मेल्ट। सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए या जब कन्वर्ट करते हैं, या you can say when solid, uh, convert into liquid state, you can say this, uh, that is the melting point of solid. वो सॉलिड का क्या है, मेल्टिंग पॉइंट है। यानी ऐसे एक फिक्स टेम्परेचर पर जब सॉलिड मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है तो उसको हमने क्या बोलते हैं, मेल्टिंग पॉइंट। ये सॉलिड को आपने मेल्ट करना स्टार्ट किया तो मेल्ट करके वो किसमें कन्वर्ट हो चुका है, लिक्विड में। अब लिक्विड को आपने क्या किया, और टेम्परेचर को आपको इसने रखा, टेम्परेचर अभी जारी है, टेम्परेचर कंटिन्यू दिया जा रहा है, तो उससे क्या होगा, ये लिक्विड जो होगा वो बॉईल होना स्टार्ट होगा। क्या होना स्टार्ट होगा, बॉईल, यानी आप इसको अपने यहाँ कह सकते हैं बॉइलिंग। ठीक है, लिक्विड बॉईल होना स्टार्ट हुआ है तो बॉइलिंग होने से यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, बॉइलिंग आप कह सकते हैं या यहाँ पे कह सकते हैं इवेपोरेशन। क्या कह सकते हैं, इवेपोरेशन। इवेपोरेशन का मतलब क्या था, what is the mean evaporation. Boiling point का तो मतलब ये होता है कि हर किसी लिक्विड का एक ऐसा फिक्स टेम्परेचर होता है जहाँ से लिक्विड गैस के अंदर कन्वर्ट होना स्टार्ट होता है। लेकिन अगर बॉइलिंग पॉइंट से नीचे, फॉर एग्जांपल अगर मैं वाटर की बात करूँ, what is the boiling point of water, 100 degree Celsius. अगर पानी 100 डिग्री सेल्सियस पे बॉईल होता है और गैस में कन्वर्ट होता है तो आप उसको ये कहते हैं कि boiling point of water is 100 degree Celsius. But अगर वो 90 डिग्री, 90 डिग्री, 80 डिग्री या 10 डिग्री या 20 डिग्री पे अगर वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो it's mean वो अपने बॉइलिंग पॉइंट तक तो पहुंचा ही नहीं। ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट से पहुँचने अपने बॉइलिंग पॉइंट से नीचे ही वो क्या हो रहा है, अपने स्टेट को कन्वर्ट कर रहा है, यानी लिक्विड स्टेट से गैस कन्वर्ट, गैस में कन्वर्ट हो रहा है। It's mean उसका क्या हो रहा है, इवेपोरेशन। क्या हो रहा है, इवेपोरेशन। तो ये स्टूडेंट ध्यान रखना, अगर बॉइलिंग पॉइंट से नीचे अगर कोई लिक्विड गैस में कन्वर्ट होता है तो that is mean evaporation take place, यानी इवेपोरेशन प्रोसेस टेक प्लेस, यानी इवेपोरेशन प्रोसेस हो रही है। अगर बॉइलिंग पॉइंट पर एट बॉइलिंग पॉइंट, यहाँ पे अपने इसको लिखते हैं एट बॉइलिंग पॉइंट की शॉर्ट फॉर्म में इसको लिखते हैं बीपी।
<clears throat> What is the short form of boiling point? BP. अगर अपने बॉइलिंग पॉइंट पे अगर इसको आप हीट कर रहे हैं, उसको स्टेट को कन्वर्ट कर रहे हैं, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट है, और इससे नीचे कर रहे हैं तो वो इवेपोरेशन है। क्लियर। अब अपने नेक्स्ट अपने बात करते हैं कि इस गैस को अगर अपने क्या सॉलिड में कन्वर्ट किया जा सकता है। देखिए सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से तो गैस होती है, क्या गैस को डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट किया जा सकता है? यस, बिल्कुल किया जा सकता है। अगर गैस को डायरेक्ट अगर सॉलिड में कन्वर्ट करना हो तो आप उस प्रोसेस को अपने क्या बोलते हैं? सब्लिमेशन। क्या बोलते हैं? सब्लिमेशन। स्टूडेंट मैं यहाँ पे इसको लिख देता हूँ सब्लिमेशन। ये सभी जो टर्म्स के बारे में मैं डिटेल से आगे बात करने वाला हूँ। सभी जब आपको मैं मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट और सब्लिमेशंस, ये आपको हर एक जो टर्म्स जो हैं वो आपको मैं अच्छी तरह से क्लियर करूँगा। बट आप अभी तो बस सिर्फ इतना समझिए कि, अ, डायरेक्ट सॉलिड, uh, when, uh, solid, uh, और you can say gas directly convert into another state. अगर मैं यहाँ पे क्या, आप ये देख सकते हैं, अगर गैस को अगर सॉलिड के अंदर, ठीक है, या सॉलिड को गैस में डायरेक्टली अगर कन्वर्ट किया जा रहा है तो उस प्रोसेस को अपने क्या बोलते हैं? सब्लिमेशन। इसके बीच में लिक्विड स्टेट नहीं आती है। आपने देखा कि पहले आप जो आइस को जब आइस को टेम्परेचर देते हो तो पहले वो वाटर में कन्वर्ट होता है, फिर वो गैस में कन्वर्ट होता है। ऐसा नहीं कि वो सीधा गैस में कन्वर्ट हुआ है। लेकिन कुछ ऐसे सब्सटेंस हैं, लेकिन कुछ ऐसे you can say matter हैं जो डायरेक्टली गैस से सॉलिड में कन्वर्ट हो सकते हैं और सॉलिड से गैस में कन्वर्ट हो सकते हैं, ठीक है ना। तो इसके बारे में अपने एग्जाम्पल्स के बारे में आगे अपने बात करेंगे। ओके, तो इस प्रोसेस को अपने क्या बोला? सब्लिमेशन। ओके, नेक्स्ट अपने जो बात करने वाले हैं, अब अपने ये तो देखा कि जो सॉलिड को हमने लिक्विड में और लिक्विड को गैस में कन्वर्ट किया, तो अब इस प्रोसेस को अपने रिवर्स भी करके देख लेते हैं। रिवर्स की बात यह कि जब अगर अपने गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए अपने क्या करेंगे? गैस को अगर लिक्विड में कन्वर्ट करना है, अभी मैंने आपको बताया क्या करना पड़ेगा इसको, कंडेंसेशन। क्या करना पड़ेगा? कंडेंसेशन। कंडेंसेशन के बारे में मैंने अभी आपको बताया what is the meaning of condensation, cool करना, कंडेंस करना। क्या करना? कंडेंसेशन, कंडेंसेशन। ओके, कंडेंसेशन का मतलब कंडेंस करना। ओके, अब अपने देखिए गैस को आपने लिक्विड में कन्वर्ट कर दिया कि अब लिक्विड को अपने सॉलिड में कन्वर्ट कर लेते हैं, यानी कि अपने रिवर्सिबल प्रोसेस कर रहे हैं। पहले सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट किया था, तो इसके लिए अपने इसको क्या करेंगे, इसको फ्रीज करेंगे। क्या करेंगे? फ्रीज। ओके, फ्रीजिंग या freeze, you can say freezing. इसको अपने फ्रीजिंग करेंगे। ओके, ठंडा करेंगे इसको। अब अपने देखिए गैस को आपने सॉलिड में कन्वर्ट किया है, क्या सीधा सॉलिड को गैस में कन्वर्ट किया जा सकता है? बिल्कुल किया जा सकता है। उस प्रोसेस को भी आप सब्लिमेशन ही बोलेंगे। क्या बोलेंगे? सब्लिमेशन। ठीक है स्टूडेंट, मैं आपको फिर रिपीट कर देता हूँ।
हमारा टॉपिक क्या है? हमारा टॉपिक ये है कि जो स्टेट्स हैं the three states of matter उनको आपस में उन्हें इंटर कन्वर्ट करना है। इंटर कन्वर्ट करने के लिए मैंने आपको बताया कि बाय अपने दो प्रोसेस के थ्रू उसको इंटर कन्वर्ट किया जा सकता है बाय चेंजिंग ऑफ़ टेम्परेचर और by changing of pressure now we discussion about by changing of temperature हम यहाँ पे जो बात करें, वो टेम्परेचर के बारे में बात करें कि टेम्परेचर में चेंज करके हम स्टेट्स को कैसे इंटर कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है? फॉर एग्जांपल हमने स्टार्टिंग में हमने लिया आइस है। आइस को हमने क्या किया? इसको टेम्परेचर दिया। टेम्परेचर करके इसको लिक्विड स्टेट में कन्वर्ट किया। After that we continuously provide heat हमने इसको कंटिन्यू हीट प्रोवाइड किया तो जो लिक्विड स्टेट है वो गैस में कन्वर्ट हो गई। ओके तो अब मैंने आपको क्या किया? इस प्रोसेस को रिवर्स करने के लिए क्या किया? इसको कूल किया कंडेंस किया। और कंडेंस करने के बाद में इसको जो वाटर को हमने क्या किया? फ्रीज किया। क्या किया? फ्रीज किया। तो फ्रीज करने से जो वाटर होगा वो आइस में कन्वर्ट हो जाएगा। काइनेटिक एनर्जी के बारे में मैंने आपको बताया, जैसे आप इस प्रोसेस के अंदर टेम्परेचर का यूज़ कर रहे हैं तो टेम्परेचर अगर आप दोगे तो it's main particles के अंदर क्या आएगी? एनर्जी आएगी। क्या आएगी? एनर्जी यानी इसके अंदर मोशन बढ़ेगा। मोशन बढ़ेगा तो due to increase motion kinetic energy is increases kinetic energy उसकी इंक्रीज होगी। काइनेटिक एनर्जी धीरे धीरे क्या कॉन्टिन्यूसली इंक्रीज होगी। एज जैसे से हम इसको टेम्परेचर प्रोवाइड करवा रहे हैं। टेम्परेचर इंक्रीज हुआ काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हुई वाटर की जो काइनेटिक एनर्जी है the kinetic energy of water is higher than solid you can say the kinetic energy of liquid is higher than solid and the kinetic energy of gas is higher than liquid. And you can say overall you can say the uh, kinetic energy of gas is the highest. Gas की जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है क्योंकि इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो काफ़ी फ्रीली काफ़ी रैंडमली मूव करते हैं। उनके बीच में उनके जो इंटर पार्टिकल्स जो फोर्स होता है अट्रैक्शन वो बहुत ही कम हो जाता है क्योंकि पार्टिकल्स के बीच में डिस्टेंस काफ़ी आ जाती है। ओके तो जैसे जैसे हमने इसको रिवर्स करेंगे तो इसके पार्टिकल्स की अपने इसको एनर्जी रिड्यूस करने के लिए टेम्परेचर को डाउन करना पड़ेगा। तब जब तक टेम्परेचर इंक्रीज रहेगा स्टूडेंट तब तक आप इसको इसकी एनर्जी को कम नहीं कर सकते क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज रहेगा तो इनकी मूवमेंट्स रैंडमली रहेगी, काफ़ी फास्ट मूवमेंट्स करेंगे और गैस को इसमें कन्वर्ट नहीं कर पाएँगे। ओके तो गैस को कन्वर्ट करने की, गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए आपको टेम्परेचर डाउन करना पड़ेगा। क्लियर? ऐसे ही अगर हमने नीचे इसको अपने एक डायग्राम में अगर इसको अपने रिप्रेजेंट करें तो आप इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हो। सॉलिड सॉलिड को आपने लिक्विड में कन्वर्ट करना है तो इसको अपने बोलेंगे मेल्ट कि why because when solid get convert into liquid तो इसको अपने बोलते हैं मेल्टिंग पॉइंट क्या बोलते हैं? एट फिक्स टेम्परेचर किसी फिक्स टेम्परेचर पर अगर सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट होता है तो उस टेम्परेचर को अपने क्या बोलते हैं? मेल्टिंग पॉइंट <clears throat> okay अब इसको लिक्विड को अपने किसमें कन्वर्ट करना है? गैस में। लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करने के लिए आपने क्या करना है इसको?
सॉरी बॉईल करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? बॉईल। तो बॉईल करेंगे तो इसमें क्या होगा, तो गैस में कन्वर्ट होगा। मैंने आपको बताया what is the mean of boiling. Boiling का मतलब क्या, बॉइलिंग पॉइंट का मतलब क्या होता है? अगर कोई भी लिक्विड, एक बात ध्यान रखना स्टूडेंट, हर किसी लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट अलग अलग होता है, हर किसी लिक्विड का, हर किसी सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट डिफरेंट डिफरेंट होता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिया, we take example of water, मैंने वाटर का एग्जांपल लिया हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। जो वाटर होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, बॉईल होना स्टार्ट होता है। ऐसा नहीं है कि हर किसी कोई, हर कोई लिक्विड है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे ही बॉईल होगा, ओके। बॉइलिंग पॉइंट स्पेसिफिक होता है, ये वेरी करता है लिक्विड टू लिक्विड, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि अगर कोई अपने बॉइलिंग पॉइंट पर अगर जाके रीच होके अगर वो बॉईल होगा तो उसको अपने बोलते हैं वेपोराइजेशन, यानी वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। लेकिन अगर अपने बॉइलिंग पॉइंट से नीचे अगर वो क्या हो रहा है, नीचे, यानी कि बॉइलिंग पॉइंट से हंड्रेड डिग्री से, जैसे मान वाटर की बात करते हैं, अगर वो अपने हंड्रेड डिग्री से नीचे अगर वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है तो उसको अपने बोलेंगे इवेपोरेशन। ये बॉइलिंग है और ये है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन के अंदर पानी बॉईल नहीं होगा, वो इवेपोरेट होगा, डायरेक्ट क्या होगा, गैस में कन्वर्ट होगा, गर्मी नहीं पैदा होगी उसमें, ठीक है। इसका एग्जांपल आप ले भी सकते हैं, जिसमें मैंने आपको मैंने बताया कि बॉइलिंग पॉइंट मेल्टिंग पॉइंट्स के बारे में हम आगे डिटेल से बात करेंगे। वैसे मैंने आपको यहाँ भी काफ़ी आपको मैंने समझा दिया है, लेकिन आगे जो पॉइंट्स सबने लेके नेक्स्ट जो वीडियो में इसको मैं डिटेल से आपको मैं एक्सप्लेन करूँगा मैं, ओके। अब गैस को वापस मैंने क्या किया, गैस ये स्टेट यहाँ पे आ चुकी है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। गैस को देखिए सॉलिड में कन्वर्ट करना है या सॉलिड को डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए अपने प्रोसेस को बोलते हैं सब्लिमेशन, ओके। इस प्रोसेस के अंदर अपने बात करें गैस को सॉलिड और सॉलिड को गैस में कन्वर्ट करने के लिए इसके बीच में लिक्विड स्टेट्स नहीं आएगी। कुछ ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो without going to liquid state directly convert into gas and you can say solid, okay. I think I hope ये आपको वीडियो आपको अच्छे से क्लियर, uh, इस टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। और स्टूडेंट टेम्परेचर का तो अपने इसमें इफेक्ट देख चुके हैं। अब अपने जो बात करने वाले हैं वो कहते हैं कि बाय चेंजिंग प्रेशर, प्रेशर को चेंज करके अपने स्टेट्स को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो हमारा जो सेकंड पॉइंट जो है बाय चेंजिंग प्रेशर, प्रेशर को चेंज करके आप स्टेट्स को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट, प्रेशर को आपने ये अपने डेली लाइफ में ये एग्जांपल्स आपने देखा होगा कि हमारे घर पे जो अपने एक सिलेंडर यूज़ करते हैं, LPG cylinder. What is the full form of LPG? Liquid petroleum and you can say liquefied petroleum gas.
Liquefy petroleum gas. Okay, liquefy petroleum gas हमने जो घर पे यूज़ करते हैं, it is a example of pressure. Pressure का ही एक एग्जाम्पल है। इसके अंदर आपने देखा होगा कि एलपीजी जो होती है वो कौन से स्टेट में होती है? गैस फॉर्म में। कौन से गैस स्टेट में होती है? गैस फॉर्म में। अगर आपको ये पता है कि हमारे घर पे जो सिलेंडर जो है, क्योंकि ये एग्जांपल शायद मैंने आपको पहले भी प्रीवियस वीडियो में आपको दिया हुआ है, हाँ मुझे याद आ रहा है कि मैंने इसका ये एग्जांपल आपको दिया था। ये जैसे हमारे घर पे हमने जो सिलेंडर जो लिया हुआ है, लगभग ऐसी ही शेप का ही होता है सिलेंडर, ठीक है। बनाने की मैंने कोशिश तो की है कि लगभग सिलेंडर ही लगे, और सिलेंडर ही लग रहा है क्योंकि डायग्राम मैंने आपको बना दिया सिलेंडर का। इसके अंदर अपने बात करते हैं तो आपने ये देखा होगा कि इस सिलेंडर के अंदर हमने इसको गैस को भरा होता है, ठीक है ना, एलपीजी गैस को। किसको? एलपीजी गैस को। अब स्टूडेंट आप ये देख के एक चीज़ बताइए कि अगर गैस को सीधा कन्वर् सीधा एल एलपीजी गैस को सीधा डायरेक्टली अगर सिलेंडर में भरा जाए तो कितनी गैस आ सकती है उसमें, और वो गैस कितने दिन चलेगी? स्टूडेंट अगर इसको नॉर्मली अगर इसमें गैस को फिल किया जाए तो उसमें जो गैस भरी जाती है तो वो शायद एक दिन भी ना चले, क्योंकि उसमें इतने कम गैस को भरा जाएगा। तो ऐसा क्या किया जाए कि हम कम स्पेस के अंदर ज़्यादा गैस को भर सकें, क्योंकि आपको ये पता है कि मैंने आपको बताया था कि जो गैस के जो पार्टिकल्स होते हैं, अगर मैं सॉलिड की बात करूँ तो सॉलिड के जो पार्टिकल्स होते हैं काफ़ी क्लोजली पैक होते हैं। ओके, लिक्विड्स की बात करें तो लिक्विड के पार्टिकल्स सॉलिड के कंपेरेटिवली क्या होता है, थोड़े लूजली पैक होते हैं। लेकिन गैस के पार्टिकल्स की बात करें तो वो काफ़ी क्या होते हैं, काफ़ी डिस्टेंस पे होते हैं। It's mean अगर मैं सिंपल सी बात करूँ, अगर मेरे पास इतना सा स्पेस है और इतने से स्पेस के अंदर मैंने पार्टिकल्स को मैंने पैक करना है, तो you know that आप अच्छी तरह से बता सकते हैं कि कम स्पेस के अंदर सॉलिड के पार्टिकल्स सबसे ज़्यादा आ सकते हैं। ओके, यहाँ पे अगर अपने बात करें तो लिक्विड के पार्टिकल्स सॉलिड से तो कम होंगे, लेकिन गैस के कंपेरेटिवली तो बहुत ज़्यादा होंगे। और गैस के पार्टिकल्स इतने कम वॉल्यूम के, अगर मैं इतना ही वॉल्यूम अगर मैं लूँ तो इतने वॉल्यूम के अंदर गैस के पार्टिकल्स आपको देखें कितने आ पाएंगे। क्लियर हो रही बात स्टूडेंट? मैं आपको ये बात बता रहा हूँ कि अगर सेम वॉल्यूम अगर आप लेते हैं, आपने एक सिलेंडर लिया हुआ है, उसी सिलेंडर के अंदर अगर आपने सॉलिड को डालना है, मतलब आपने उसमें मिट्टी डाल देनी है या कोई और किसी सॉलिड सब्सटेंस को उसमें डाल देना है, किसी दूसरे सिलेंडर के अंदर आप उसके अंदर लिक्विड डाल दीजिए और किसी तीसरे सिलेंडर के अंदर आप उसमें नॉर्मली गैस डाल दीजिए, तो आप ये बताइए कि सबसे ज़्यादा मास किसका होगा? तो उसमें सिंपल सी बात है, मास उसी का सबसे ज़्यादा होगा जिसके अंदर number of particles, number of particles सबसे ज़्यादा होंगे। तो you know that number of particles सबसे ज़्यादा किसके अंदर होने वाले हैं? सॉलिड के अंदर। और उससे कम किस में होने वाले हैं? लिक्विड के अंदर। सबसे कम किसके अंदर होने वाले हैं? गैस के अंदर। अगर अपने नॉर्मली अगर गैस को सिलेंडर में अगर फिल करें तो सिलेंडर का जो साइज होता है उसके अकॉर्डिंग उसके अंदर जो गैस जो फिल की जाएगी वो बहुत कम की जाएगी, और उतनी जो गैस जो है वो शायद एक दिन भी ना चले। और आपको ये पता है कि हमारे घर में जो सिलेंडर होता है according to consumption near about fifteen to twenty days and नॉर्मली अगर यूज़ करें तो करीब एक महीना भी निकाल देता है। तो उसमें गैस को कैसे भरा जाता है? उसमें गैस को भरा जाता है बाय चेंजिंग प्रेशर। प्रेशर को चेंज करके इस गैस को लिक्विड में कन्वर्ट किया जाता है। किसमें कन्वर्ट किया जाता है? लिक्विड में। आपको ये पता है कि अगर गैस के पार्टिकल्स को अगर दबाया जाए, अगर मैं यहाँ पे एक पिस्टन लेता हूँ, अगर मैं यहाँ पे एक पिस्टन की बात करूँ तो मैंने यहाँ पे जैसे आप पिस्टन को छोड़िए, मैं आपको एक ऐसा सिंपल सा एग्जांपल बताता हूँ कि जो आपने, आप डेली लाइफ के अंदर आपने इसको देखा भी होगा या आप घर पे अगर ऐसा कोई इंस्ट्रूमेंट अगर आपके पास में पड़ा है तो आप ये कर भी सकते हैं। आपने इंजेक्शन देखा होगा, ठीक है स्टूडेंट, आपने इंजेक्शन देखा होगा। आपने क्या करना है, अगर आपके घर में अगर इंजेक्शन पड़ा है तो इंजेक्शन के आपने नीचे से उसकी जो सिरिंज होती है वो सिरिंज आपने हटा देनी है, सिरिंज आपने नहीं लेनी। अब ये जो इंजेक्शन है आप इसको एक पिस्टन मान लीजिए, क्या मान लीजिए, पिस्टन, ओके। तो ये एक इंजेक्शन है और ये इसका यहाँ पे एक है पिस्टन। अब आपने क्या करना है, इस गैस को अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आपने इस जो इसका जो पुश और पुल करने वाला ये जो इंस्ट्रूमेंट है इसको आपने क्या करना है, इसको ऊपर की तरफ पुल करना है। पुल करने के बाद में आपने नीचे तरफ यहाँ पे इसमें क्या लगाना है, इसकी जो टिप जो होती है टिप के ऊपर फिंगर लगा देनी है। सेम है जैसे जैसे मानो कि ये इंजेक्शन है, इस इंजेक्शन के बारे में अपने बात करूँ तो ये इंजेक्शन है, इंजेक्शन के नीचे आपने इसकी जो सिरिंज है वो निकाल देनी है, सिरिंज का आपने यूज़ नहीं करना। विदाउट सिरिंज अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो आपने इसके नीचे वाले टिप पे आपने पहले इंजेक्शन को पीछे से क्या करना है, इसे से पुल कर देना है। पुल करने के बाद में आपने उसकी जो टिप जो है टिप के ऊपर अपनी फिंगर रख देनी है। फिंगर रखने के बाद में आपने क्या करना है, जो पिस्टन जो है उसको ऊपर से उसको प्रेस करना है। आप देखेंगे कि पिस्टन का अगर मान लो कि लेवल पहले यहाँ पे था, ये जो पिस्टन का यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये मान लीजिए पहले यहाँ था, ओके, यानी इसको आपने ऊपर की तरफ पुल किया हुआ है। अगर मैं यहाँ पे इसको मैं Q1 मान लूँ तो पहले Q1 level पे था और अब आपने इसको देखो प्रेस किया तो प्रेस करने के बाद में ये यहाँ तक इसको कंप्रेस आप इसने इसको कर दिया तो यहाँ पे Q2 level तक आपको ये इसमें कंप्रेस हो गया। अब आप सोचो कि पहले जो गैस थी उतनी ही गैस पहले इतने स्पेस में थी, तो आपने इसको कंप्रेस करके क्या किया, उस गैस को आपने इस लेवल तक ले आए। अगर इसको हाई कंप्रेस किया जाए, हमारे पास अगर ऐसा इंस्ट्रूमेंट हो कि इसको मैकेनिकल फोर्स की मैकेनिकल फोर्स से अपने उसको इतना कंप्रेस कर पाएँ कि ये और काफ़ी नीचे आ जाए, तो ये जो लेवल जो होता है वो काफ़ी हम इसको जो इसका जो वॉल्यूम है कम कर सकते हैं। अगर वॉल्यूम कम होगा तो आपको पता है कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स, अगर यहाँ पे मान लो फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल लेते हैं कि इसमें 1000 पार्टिकल थे, एग्जांपल ले रहा हूँ मैं, ठीक है ना, 1000 पहले किसके पार्टिकल्स थे, गैस के पार्टिकल्स थे। किसके पार्टिकल्स, गैस के जो पार्टिकल्स थे, 1000 गैस के पार्टिकल्स पहले इस लेवल तक थे। आपने इसको कंप्रेस किया है, कंप्रेस करने के बाद में क्या हुआ, ये जो पार्टिकल्स हैं यहाँ तक आ गए, आपने इसको और कंप्रेस किया तो ये पार्टिकल्स जो 100 हैं ये काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं। सिंपल सी बात है, पहले स्पेस ज़्यादा था तो स्पेस ज़्यादा होने के कारण जो पार्टिकल्स काफ़ी दूर दूर थे, आपने इसको कंप्रेस किया, वॉल्यूम कम होता गया तो पार्टिकल्स काफ़ी नज़दीक आ गए। और नज़दीक आने वाली प्रॉपर्टी किसकी होती है गैस के बाद में, लिक्विड की, यानी इसको अपने इतना कंप्रेस करें, इतना कंप्रेस करें कि ये किस में कन्वर्ट हो जाए, लिक्विड में। आप इसको अपने हाथ से करोगे तब तो आप इसको लिक्विड में नहीं कन्वर्ट पाओगे, कर पाओगे, क्योंकि आप इसको कुछ लेवल तक ही आप इसको कंप्रेस कर, कर पाओगे, उसके बाद ये कंप्रेस आपसे नहीं होगा। आप चाहें तो इसको चेक भी कर सकते हो। ओके, यानी इसको काफ़ी मैकेनिकल फोर्स के थ्रू इसको कंप्रेस किया जाता है और कंप्रेस करने के बाद एक पॉइंट ऐसा आएगा कि जो गैस जो होगी काफ़ी कम वॉल्यूम के अंदर सिमट जाएगी। पार्टिकल्स तो पहले भी वन थाउजेंड थे और इस पॉइंट पर आकर भी कितने होंगे, वन थाउजेंड पार्टिकल्स होंगे। लेकिन आपको ये पता है कि पहले जो पार्टिकल्स थे वन थाउजेंड वो काफ़ी हाई वॉल्यूम के अंदर थे, लेकिन वही वन थाउजेंड पार्टिकल्स अब काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं। और साइज़ देखिए, वॉल्यूम देखिए, स्पेस देखिए कितना कम हो चुका है। काफ़ी कम स्पेस के अंदर आपने वन थाउजेंड पार्टिकल्स को आपने पैक कर दिया है। तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, यहाँ पे वो थे गैस फॉर्म में, अब यहाँ पे किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, वो लिक्विड के अंदर। क्लियर हो रही है बात ये? तो स्टूडेंट यहाँ देखिए, तो इसके अंदर जो एलपीजी जो सिलेंडर होता है इसके अंदर काफ़ी हाई कंप्रेसिबिलिटीज हैं। एलपीजी गैस को इसमें क्या आता है, कंप्रेस करके डाला जाता है। कंप्रेस करके आप इसके अंदर काफ़ी मैक्सिमम अमाउंट के अंदर इसमें आप गैस को फिल कर सकते हैं। जब प्रेशर काफ़ी इसमें जब ज़्यादा होगा, हाई प्रेशर इसमें जब इसको डाला जाएगा, तब इसमें क्या होगा, जब पार्टिकल्स काफ़ी नज़दीक हो जाएंगे और नज़दीक होने की वजह से जो एलपीजी गैस किस में कन्वर्ट हो जाएगी, लिक्विड के अंदर। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में आपको मैंने बताया था, अगर आपके घर पे सिलेंडर है तो सिलेंडर को आपने क्या करना है, इसको चेक करना है। अगर आप सिलेंडर को अगर थोड़ा सा इसको हिलाकर देखें तो आपको ऐसा फील होगा कि इसके अंदर कोई जो लिक्विड जो है, लिक्विड इसके अंदर आपको फील हो रहा है कि इसमें कोई लिक्विड हिल रहा है। लेकिन आपको ये पता है कि जैसे ही आपने इस लिक्विड को, इसे आपका ये क्या है, आपका ये गैस चूल्हा है, ठीक है, गैस चूल्हा आपने इसमें जो लगाया हुआ है, ठीक है, तो ये गैस चूल्हे के साथ में इसमें ये पाइप के थ्रू इसमें जो गैस जब इसमें आएगी, तो जैसे आपने देखो यहाँ पे इसमें क्या है, रेगुलेटर आपने लगा रखे हैं। इसमें जो रेगुलेटर जो होता है, जैसे ही आप रेगुलेटर को क्या करेंगे, ऑन करेंगे, तो रेगुलेटर को ऑन करेंगे तो आप, जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें लिक्विड फॉर्म है, तो आपका क्वेश्चन आना चाहिए जैसे जैसे हम रेगुलेटर यहाँ से ऑन करते हैं तो यहाँ से क्या होना चाहिए, यहाँ से लिक्विड बाहर निकलना चाहिए, लेकिन यहाँ से तो गैस निकलती है। तो उसमें सिंपल सा आंसर है। अब सिलेंडर के अंदर जो प्रेशर क्या है, प्रेशर यहाँ पे क्या है, काफ़ी हाई है। प्रेशर क्या है, प्रेशर हाई है। हाई प्रेशर के अंदर ये जो गैस कौन से फॉर्म में है, लिक्विड फॉर्म के अंदर है। लेकिन जैसे ही ये पाइप के थ्रू यहाँ से बर्नर से बाहर निकलेगी तो यहाँ इस पॉइंट पे प्रेशर क्या हो चुका है, कम हो चुका है। जैसे प्रेशर कम होगा तो प्रेशर कम होते ही गैस के जो लिक्विड जो अभी बनी हुई है गैस, उसके पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे, दूर दूर होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो दूर दूर होना स्टार्ट होंगे तो दूर दूर होने की खासियत किसकी है, जो पार्टिकल्स के बीच में स्पेस काफ़ी ज़्यादा आ जाएगा तो वो लिक्विड वापस किस में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, गैस के अंदर। तो यहाँ से आपकी जो इसमें जो निकलेगी वो क्या निकलेगी, गैस। क्या निकलेगी, गैस। It's mean अगर प्रेशर अगर ज़्यादा होगा तो प्रेशर ज़्यादा होगा तो उसकी जो कंप्रेसिबिलिटी क्या होगी, काफ़ी ज़्यादा, यानी कि वो लिक्विड स्टेट में बढ़ जाएगा। क्लियर हो रही बात? मैं आपको फिर बता रहा हूँ, अगर यहाँ पे जो गैस है, अगर गैस का आपने क्या किया है, प्रेशर इसको हाई किया है, प्रेशर आपने क्या किया है, प्रेशर अगर आपने इसको मैं ऊपर की तरफ जो एरो साइन लगाया, इसका मतलब आपने इसको प्रेशर को हाई किया है, इट्स मीन ये किसमें कन्वर्ट हो गया, लिक्विड में। लेकिन आप प्रेशर को अगर क्या करेंगे, प्रेशर को अगर आपने रिड्यूस करेंगे, बॉटम की तरफ बता रिड्यूस करें तो वापस किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, गैस के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। और इसके साथ में हमने टेम्परेचर का भी ध्यान रखना होता है कि जब अगर मान लीजिए प्रेशर को अगर आप कम कर रहे हैं तो प्रेशर सॉरी प्रेशर को इंक्रीज़ कर रहे हैं, प्रेशर को अगर आप इंक्रीज़ करेंगे, यहाँ पे आपको एक मैं बात क्लियर कर देता हूँ, प्रेशर को अगर आप इंक्रीज़ करेंगे तो आपको टेम्परेचर को क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर को आपको डाउन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये स्टूडेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है जो समझने वाली है। क्यों, अगर फॉर एग्जांपल आप सुनिए कि आप एक तरफ तो पार्टिकल्स को क्या कर रहे हैं, कंप्रेस कर रहे हैं। कंप्रेस करने का मतलब है कि उन पार्टिकल्स जो दूर दूर हैं उनको नज़दीक लेके आ रहे हैं, जो पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं उनको आप नज़दीक लेके आ रहे हैं। दूसरी तरफ आप उसको क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर दे रहे हैं, यानी आप गर्म कर रहे हैं। तो आप स्टूडेंट ये सोचिए कि टेम्परेचर का मतलब क्या होता है। टेम्परेचर का मतलब ये है कि आप उसको ये पार्टिकल्स को मोशन दे रहे हैं। मोशन का मतलब उसकी काइनेटिक एनर्जी को आप इंक्रीज़ कर रहे हैं। काइनेटिक एनर्जी को आप इंक्रीज़ करेंगे तो पार्टिकल्स दूर दूर भागने की कोशिश करेंगे, और अगर पार्टिकल्स दूर भागेंगे, एक तरफ आप उसको आप नज़दीक ला रहे हो, दूसरी तरफ आप उसको दूर दूर भगा रहे हो, तो वो कंप्रेस कैसे होंगे। अगर आपने उसको कंप्रेस करना है तो दो चीज़ों का आपने ध्यान रखना है कि प्रेशर तो आपने क्या करना है हाई, बट टेम्परेचर को आपने क्या करना है रिड्यूस। आपने टेम्परेचर को अगर रिड्यूस नहीं किया तो ये चीज़ आपका जो सिलेंडर है वो ब्लास्ट कर सकता है। क्लियर। आप इसको ये भी देख सकते हैं कि गर्मियों के अंदर अगर इसका एग्जांपल हो, गर्मी के अंदर आपके आपने जो कोई जैसे मान लो जून का जो मंथ है, जून के मंथ के अंदर इसको अगर अपने काफ़ी धूप के अंदर रख लें तो काफ़ी बार आपने न्यूज़ में भी सुना होगा, टीवी में सुना होगा कि ये जो सिलेंडर जो होता है वो ब्लास्ट कर जाता है, फट जाता है। कैसे कि अगर मैं सिलेंडर के ऊपर मैं यहाँ पे कॉन्टीन्यूसली उसे टेम्परेचर दे रहा हूँ, आपको पता है गर्मियों के अंदर टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होता है, नियर अबाउट फिफ्टी डिग्री से क्रॉस भी कर जाता है। तो इतना टेम्परेचर जब उसके ऊपर गिरेगा तो इसके अंदर के जो पार्टिकल्स जो होंगे वो उनके पार्टिकल्स की मोशन क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अगर वो मोशन बढ़ जाएगी तो वो क्या करेंगे, इसकी वॉल के ऊपर, अंदर की इसकी जो वॉल है उसकी वॉल पे क्या करेंगे, प्रेशर लगाना शुरू करेंगे, क्योंकि उनको बाहर निकलने, बाहर निकलना है। एनर्जी बढ़ चुकी है उनकी, पहले उनकी एनर्जी कम थी लेकिन अब उनकी एनर्जी बढ़ चुकी है, काइनेटिक एनर्जी बढ़ चुकी है, तो ये इसकी वॉल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे और प्रेशर इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि ये फट जाएगा। ऐसे बैलून का आप एग्जांपल ले सकते हैं। बैलून भी अगर आपने इसको धूप में रख दीजिए, बैलून को अगर आपने धूप में रखा है तो वो भी फट जाता है, क्योंकि जो एयर जो होती है, अगर मैं यहाँ पे एयर के बारे में बात करूँ, जो एयर जो होगी इसके अंदर आपने जो डाली हुई है, जैसे इसके ऊपर सनलाइट गिरेगी तो एयर क्या होगी, इसके अंदर एयर के जो पार्टिकल्स होंगे वो उसमें काइनेटिक एनर्जी उसमें आज ज़्यादा आ जाएगी, तो वो क्या है काफ़ी ज़्यादा स्पीडली मूवमेंट करेंगे और वो उसकी इंटरनल वॉल पे क्या करेंगे, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे। और काफ़ी ज़्यादा प्रेशर लगाने से क्या होगा, इसकी वॉल एक वक्त ऐसा आएगा कि इस प्रेशर को सहन नहीं कर पाएगी, बियर नहीं कर पाएगी, टॉलरेट नहीं कर पाएगी, और वो क्या हो जाएगा, ये आपका जो बैलून क्या हो जाएगा, ब्लास्ट कर जाएगा। क्या कर जाएगा, ब्लास्ट कर जाएगा या ब्रस्ट यानी कि फट जाएगा। ओके स्टूडेंट, तो आपको I think ये इनका जो रिलेशन पता लग गया हो कि प्रेशर और टेम्परेचर का रिलेशन क्या है, कि प्रेशर अगर आपने इसको हाई करना है तो टेम्परेचर को आपने क्या करना पड़ेगा, रिड्यूस करना पड़ेगा।
क्लियर हो रही बात? और अगर आपने टेम्परेचर को अगर आपने हाई करना है तो प्रेशर को आपको क्या करना पड़ेगा? रिड्यूस करना पड़ेगा। ये दोनों ही आपस में क्या है? इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है? तो ये चीज़ें आपको I hope बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर हो चुकी होगी। और स्टूडेंट वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें और बेल आइकन को आप ज़रूर दबा दें ताकि जैसे मैं वीडियो कोई अपलोड करता हूँ तो वो आपको सबसे पहले आपको मिले। और कमेंट ज़रूर करें। कई बार मैं क्वेश्चन भी देता हूँ, काफ़ी बच्चों का रिस्पॉन्स भी आता है, क्वेश्चंस को वो यानी कि शॉर्ट आउट करते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है कि जो क्वेश्चन को सोल्व करते हैं वो, ठीक है। और कोई सजेशन वगैरह कोई हो वीडियो के लिए तो आप सजेशन को, अपने वैल्यूबल सजेशन को आप ज़रूर भेजिए, ठीक है। जल्दी मिलते हैं अपने नई वीडियो के साथ में, तब तक जय हिंद, जय भारत।